Point z1 and z2 are adjacent vertices of a rectangular octagon. Regular octagon, the vertices z3 adjacent to z2 and z3 is not equal to z1 is represented by. तो सी हमारे पास में एक रेगुलर octagon है ऐसे वन जिसकी साइड्स क्या है लेट्स से ये हमारी रेगुलर octagon मैंने बनाने की ट्राई कर रहा हूँ। ये क्या होगा, हमारा रेगुलर octagon है। तो इसमें हमें एक पॉइंट क्या गिवन है लेट से एक साइड z1 है है ना? इसका दूसरा साइड क्या है z2 है। और ये थर्ड साइड हमें क्या गिवन है कि क्या बोले vertex z3 is adjacent to z2 है ना? और हमें गिवन है z3 is not equal to z1 तो मींस ये थर्ड वाला हो गया z। तो अगर हम देखेंगे z z1 z2 की लाइन को अगर मैं आगे बढ़ा दूँ तो मुझे पता है आउटर एंगल कितना होता है 45 डिग्री होता है रेगुलर octagon के लिए तो बचा हुआ एंगल कितना हो गया 135 डिग्री। अब हमें z3 वेक्टर चाहिए तो z3 वेक्टर को मैं क्या लिख सकता हूँ लेट से तो z3 वेक्टर को मैं क्या लिख सकता हूँ z3 वेक्टर को मैं लिख सकता हूँ it is z3 minus z2 it is equal to what? It is equal to z1 minus z2 into e to the power iota theta, और थीटा की वैल्यू क्या है यहाँ पे? पाई बाई फोर तो e to the power minus three pi by four है ना? लेकिन ये तो क्या करा मैंने यहाँ पे जो एंटी क्लॉकवाइज वाला ही केस लिया है। लेट से ऐसा भी तो हो सकता था कि ये z1 होता, ये z2 होता और ये z3 होता, तो मुझे क्या करना पड़ता, z1 माइनस z2 को एंटी क्लॉकवाइज भी रोटेट करना पड़ सकता था। तो क्या कर सकता हूँ मैं यहाँ पे plus minus three pi by four लिख सकता हूँ, है ना? जैसे मैं लिखूंगा वैल्यू क्या हो जाएगी, लेट्स सी. अब z1 माइनस z2 तो हमें पता नहीं क्या है, वो हमें कैलकुलेट करना पड़ेगा, लेकिन z3 की वैल्यू क्या जाएगी, z3 is equal to z2, फिर क्या आ जाएगा ये प्लस में z2 is equal to e to the power iota three pi by four है, तो आएगा z2 plus z1 minus z2 e to the power iota plus minus three pi by four, तो cos plus minus three pi by four क्या आ जाएगा, cos three pi by four की वैल्यू क्या आती है, it is always equal to minus one by root two, plus में क्या आएगा, प्लस में आता है iota sine three pi by four, तो प्लस माइनस दोनों क्या हो जाएगा वो plus sine three pi by four तो आएगा ये भी क्या plus minus one by root two iota. ये आ गई हमारी वैल्यू, किसकी आई है ये z3 की वैल्यू आई है। अब ये लिखा हुआ है z1 माइनस z2, तो इसे क्या लिख सकता हूँ मैं z2 माइनस z1 भी लिख सकता हूँ, तो ये हो जाएगा z3 is equal to z2 plus क्या हो जाएगा, माइनस से मल्टीप्लाई कर दिया पूरी इक्वेशन को, तो क्या हो जाएगा plus z2 minus z1, तो अब यह मल्टीप्लाई किया तो यहाँ भी हो जाएगा, तो हो जाएगा वन बाई रूट टू, फिर क्या हो जाएगा प्लस माइनस था तो यहाँ तो प्लस माइनस रहेगा ही सही, plus iota one by root two. तो अगर हम देखेंगे वन बाई रूट टू अगर मैं कॉमन ले लूँ तो इनमें से जो मेरा ऑप्शन मैच करेगा वो कौन सा है, वो करेगा z two into one by root two one plus minus iota और z two minus z one, तो option three is correct answer.